नवस्कार आप देख रहे हैं निराम्या आपके साथ मैं हुआल का वर्मा आज कल की भाक्ती दौरती जिंदिकी के कारण 10 में से 7 महिलाएं किसी ना किसी हेल्थ प्रॉब्लम की शिकार है रसौली भी इन्नी में से एक समस्या है रसौली कैसी गाठ है जो अक्सर महिलाओं के ग 30-50 साल के महिलाएं कभी इस विमार की चपेट में आ सकती है लेकिन 30-50 साल की महिलाओं में ये समस्या ज्यादा देखने को मिलती है इससे पैदा होने वाली सबसे बड़ी समस्या ये है कि इस तरी के गर्ब धारन करने की रहा को बहुत मुश्किल बना देती है बहुत सारी म बिमारी है और इस बिमारी की वजह से ऐसे हालात ऐसी नौबत उत्पन हो जाती है आज हम आपको गर्भार्षे में रसोली होने की कारण इसके लक्षन और समाधान के बारे में बताएंगे हमाई साथ स्टूडियो में मौजूद रहेंगी डॉक्टर रेनो गुपता ये प् समाधान क्या है घबराने की जरत नहीं है घर बैटे हर बात हम आपको बताएंगे आपको करना कुछ नहीं है बस फोन उठाना है नमबर्स दिये हुए है आपको फोन करना है और डॉक्टर रेनो गुपता हमारे सा स्टूडियो में मौजूद है वो आपको तमाम सवालों के तमाम डाउट्स के सलाहा भी देंगी समाधान भी देंगी और आपसे बाचित करके आपको हौसला भी देंगी डॉक्टर रेनो को फोन से स्टूडियो में है चलिए आपको मिलाते है मैं आपका बहुत स्वागत है निराम्या में और सबसे पहले आपका शुक्रिया कि आप स इसका इलाज हो सकता है क्योंकि आजकल बहुत सारी महिलाएं हैं जिनमें इस समस्या उत्पन हो रही है और सबसे बड़ी जो दिक्कात आजाती है वो ये कि महिलाएं फिर समस्या के बाद माह नहीं बन पाती बाकी जानकारी डॉक्टर इनु गुपता आपको देंगी जी आपने बिल्कुल ठीक का कि ये 20-40 वर्ष की आयू की महिलाओं में बहुत जादा देखा गया है और बेसिकली ये है एक छोटे से मटर के दाने से लेकर एक फुट वाल तक के साइस की हो सकती है इसकी लोकेशन जो गरभाशे है बच्चे दानी उसकी मसल वाल से ये इसके जो लक्षन में रहते हैं वो महवारी की दिकत अगर ये रसॉली अंदर की तहे की तरफ बच्चे दानी में आ रही है इसमें महिना तेज आ सकता है लंबे टाइम तक रह सकता है ताइम से पहले आ सकता है और आपने जैसे बता इन फर्टिलिटी बाश्पन वहे भी इ या ये नलों के उपर प्रेशर दे रही है या ये बच्चे दानी की मुँव पर आकर जो रास्ता है जिसे शुकानों को उपर पहुच रहे है उसमें रुकावट पैदा कर रही है कभी-कभी इसमें जो मरीज के मन में शंका आती है कि इसमें कोई बड़ी बिमारी कैंसर नह अगर यह है चाली सल सी कम उमर के महिला में हो रही है तो इसका अनुमान है कि इसका इंसिदेंस जो कैंसर बनने का है वो लेस देन 0.1 हजार में से भी एक मरीज को होने की आशंका होती है जो कि बहुत कॉमन नहीं माना जाता तो में जो इसका रहेगा वो माहवारी की दिक्क अगर आगे जो बाथरूम की थहली है उस पर प्रेशर डालेगी तो यूरीन में रुकावाट हो सकती है रसॉली की वेट की वज़े से बार बार यूरीन जल्दी जल्दी आना की प्रॉब्लम आ सकती है ऐसे ही अगर वो बाहर की तरफ फूट पाइप पर प्रेशर देगी तो उसमें कबजी हो सकती है और मोशन के टाइम पर पेइन भी हो सकता है इसका आप बताइए कि आप क्या जानना चाहेंगे कि इलाज अगर हम इलाज के अंगल से देखते हैं तो यह तीन बातों पर निरभर करेगा अगर तरफ सॉली चोटी है चार सेंटीमेटर से कम है और बाहरी तहह पर है, मरीज को लक्षन नहीं है तो इसके लिए कोई भी इलाज लेने की जरूरत नहीं है लेकिन इसका हमें फॉल अप करना ज़रूरी है यह नहीं कि हम उसको भूल सकते हैं ऐसा नहीं है तीन से छे महिने पर हम बार बार अल्ट्रसाund कराकर यह जानना जरूर कि वह अंदर बढ़ तो नहीं रही है या कोई बीच में लक्षन आ गया तो तुरन डॉक्टर से परामर्ष करेंगी लेकिन अगर आज जब यह रसॉली पता चल रही है और मरीज को साथ में लक्षन भी है तो उसमें हमें इलाज की जुरुत है जो कि अभी हम आगी करते हैं कि इसमें medical therapy भी है और operative surgery भी है इलाज के लिए तीसरी जो important बात है वो महीला की उमर बहुत depend करती है अगर आयू 40-50 से अधिक है तो उसमें क्यूंकि बड़ी बिमारी बनने का आशंका बढ़ जाती है और family भी completed है तो उसमें रसॉली के साथ साथ गरभाशे को भी निकालने का परामश दे सकते हैं लेकिन अगर मरीज की उम्र कम है यंग patient है अभी उसको अपनी family बनानी है तो उसमें हम conservative surgery जिसमें केवल रसॉली निकाल दी जाती है और गरभाशे पर कोई भी आँच नहीं आती और मरीज बहुत असानी से महीने दो महीने बाद अपनी pregnancy plan करके एक successful pregnancy औ बहुत असर हमारे शरीर पर रहता है और रसॉली अगर हम बात करें कारण क्या है तो एक lifestyle में पीछे reason हो सकता है बिल्कुल हाँ जी अगर हम exact वजह रसॉली क्यों है यह तुम कोई नहीं जान सकता पर research के हिसाब से lifestyle का पूरा रोल है क्योंकि अगर पेशन में obesity है वजन जादा है मोटापा जादा है तो एक यह chemical होता है estrogen जो इस रसॉली को से बहुत इसको बनाने में रोल होता है उसका और मोटापा अगर है तो उसमें estrogen जादा प्रड्यूस होगा ऐसे ही अगर महवारी कम उम्रम की बच्ची में शुरू हो जाती है या महवारी लंबे टाइंग तक चलती है जो मीनो पॉज़े लेट हो रहा है अगर pregnancy नहीं हो पा रही है alcohol अगर कोई मत सेवन का use कर रहे है तो उसमें भी fibroid होने की chances बढ़ जाते हैं एक psychologically अगर stress stressful female है तो उसे stress की वज़े से hormones disturb होते हैं और क्यूंकि है hormonal dependent tumour है तो tumour के chances बढ़ जाते हैं तो डॉक्टर रेनु गुपता अगर हम symptoms की बात ये करें तो किसी महिला को अगर जैसे आपने बताया periods में जादा दिक्कत है तो कही न कहीं उसके लिए ये कहने की हम एक इसारा है कि आपको डॉक्टर के पाई जाके consult करना है हो सकता है कि ये रसौली हो या fibroid हो और बहुत स से ग्रस्त है इलाज के साथ साथ क्या वो गर्भ धारन कर सकता है या फिर अगर fibroid की वज़े से गर्भ धारन करने के जो चांसे से वो बिल्कुल खत्म हो जाते है नहीं नहीं देखे ऐसा है अगर रसौली छोटी है बाहर की तेह पर है तो वो pregnancy करने में और pregnancy थैंड़ने में ये दर्शक हमारे साथ जुड़ गई है अरचना अरचना जी बताईए अरचना जी हम आपको सुन्पारें अपना सवाल कीजिए हां जे तर्णा उसके पेदे बेती हुई थी जी लड़की थी हम तो वह जाब रखोड़की हो निसके नो सापको सोडी हो गय थी थी जी हम जी कर घ्रडार एकाम द lienा scoring समय को पादा जो हुई था? अब अ नगा ब यूशती इस रालें की मोधी वू कैसा रहा है यूशती? कि हरुका कारत रां डेहा? कुछा हो अभ दी करने नियू एका कामदा जो हो बसदे होगा और तो काम इस ऐसे भी है? तो आप सकति हैं। तो प्रेगनेंसी में तो अगर बच्चे दानी की रसॉली बाहर की तरफ है छोटे साइज की है तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपकी बेटी आराम से प्रेगनेंसी दुबारा कर सकती है प्रेगनेंसी चल रही है या डिलीवरी हो चकी रसॉली रिमूव करा दी और प्रेगनेंसी का क्या स्टेटस है अच्छा देखे यह बात सबस्ट करना चाहूंगी अलका जी यह बहुत ही मिस्नॉमर है कि रसॉली के साथ प्रेगनेंसी हो गई तो अबॉर्शन करा लेना चाहिए ऐसी नौबत नहीं आती है यह बच्छेदानी की जो रसॉली है यह बिनाइन ट्यूमर होते हैं और यह जब प्रेगनेंसी बढ़ती है साइज में जरूर बढ़ते हैं और कई बार इसमें दर्द भी बैठ जाता है कई बार यह सणने भी लगती है परन्तु हमार पस ऐसी मेडिकल थेरपी है जिससे हम इस चीज को कंट्रोल करके प्रेगनेंसी को हम आगे तक ले जा सकते हैं तो आर्चना जी आपने जिन डॉक्टर को दिखाया क्या उन डॉक्टर की तरफ से आपको कोई मदद नहीं मिल पा रही यह मुझा है जैसे पहले हूना बच्टा भी होजाए गर तोरी भी होगी तो ऐसे याबू होगा आप उनो इसको भी रहा है तो आपने बेवी की ती त नशी नुक्रा जाए अग्यां से अर्टे पैसे दोराया उने का बच्टे का लिगर फार्चन हो जाएगा नहीं तै'aval fica BK2 मुझे जैसे बता रही है अर्चना जी कि रसौली निकाल दी गई है तो उसके दो महीने बाद हमें अर्लियस प्रेगनेंसी प्लान कर लेनी चाहिए यह डर के कि वह दुबारा हो जाएगी आगे उसका आउटकम कह रहेगा वो नहीं हमें सोचना है क्योंकि वो इतनी जल्दी दुबारा नहीं है और एक बार गरभाशे से रसौली निकलने के बाद गरभाशे नॉमल बिहेव करता है उसमें नाच्रल प्रेगनेंसी भी हो सकती ह और प्रेगनेंसी नुँ मैने तक अराम से चल जाती है तो यही डर हमें अपने मन से निकालना है कि अगर बच्चे दानी में रसौली है तो हमें डर के नहीं रहना ये नहीं सोचना कि एक बार नहीं हो चुका है तो गरा होगी इस सब बातों को छोड़ कर जो फर्ट है उसक आरशनाजी, ऐसे बहुत सारी female patients होंगी, जो कही न कहीं, जिनके मान में ऐसे doubts हैं, और वो doubts clear नहीं हो पाते, कही न कहीं, अगर young age की लड़किया, जो unmarried है, उनमें अगर रसॉली होती है, तो उन्हें भी ये खत्रा, ये डर रहता है, कि अगर वो conceive करती है, तो आने वाले हम regular follow-up में doctor के हैं, और रसॉली नहीं बढ़ रही है, तो यह pregnancy achieve करने में दिक्कत नहीं करती है, इतना जरूर है, कि अगर रसॉली के साथ अगर pregnancy होई है, तो हर मरीज में तो नहीं, बट कुछ मरीज में कई बार miscarriage होने का डर बढ़ जाता है, पूरा 9 महीने पूरे होने के normal जो सिर बच्चे का नीचे होना चाहिए, normal delivery का वो नहीं होना, space का मिलने के वज़े से बच्चा आडा, टेडा और breech position में आ जाता है, और इन सब चीजों से complicated pregnancy है, यह high risk pregnancy है, पर अगर under supervision हम चलते हैं doctor के, तो 9 महीने थोड़ा bed rest और थोड़ा extra care के साथ, अराम से हम pregnancy को last moment त राहत दी होगी, जिनके मन में अभी भी कही न कहीं है सवाल था कि फाइब्रोइड की वज़े से वो मा नहीं बन पा रही है, और अगर आपकी भी कोई समस्या है, इससे जुड़े हुई, नमबर स्क्रीन पर आपकी चल रहे हैं, इस वक नजर आ रहे हैं, आप पोन कर सकते ह हमारे साथ यूपी से एक दर्शक है विक्रम, इनसे हम बात करेंगे, बताईए विक्रम जे, नमस्कार, हमारे साथ डॉक्टर कुपता हैं स्टूडियो में, बताईए सर क्या पूछना चाह रहे हैं, आपकी टीवी की वॉल्यूम थोड़ी सी कम कर दीजे, विक्रम जी हम आ पील है जब भी वो हमें फोन करते हैं तो आप प्लीज अपनी टीवी की आवाज कम रखिए ताकि आपकी बात हम सही तरीके से सुन पाएं, डॉक्टर कुपता, एक सवाल यहां मेरे मन में यह भी उठ रहा है, कि फाइब्रॉइड क्यूंकि इतनी कॉमन सी अब चीज हो कि अगर किसी लड़की को फाइब्रॉड मालूम चलता है और उसके बाद उसका ट्रीटमेंट आगे क्या कुछ उसे प्रिकॉशन लेने हैं, वो सब चीजे भी बहुत इसमें हो जाती है अगर एक बाद किसी भी लड़की को बता चलता है कि रसॉली है तो अगर लक्षन नहीं है तो हर तीन से छे महिने बाद रिपीट अल्ट्रसौं करान है अगर लक्षन में पीरिट्स की प्रॉबलम आ रही है तो एक जनरल मेडिसन क्यूंकि ज्यादा ब्लडफलो होगा तो शरीर में खून की कमी होगी और उसकी वज़े से हो सता है कि महिला को वीक्रेस ज्यादा फील होए अपना जो भी प्रोफेशन है उसमें काम करने में थका पीरिट्स ज्यादा आ रही है तो उनको आइरन के टेबलेट देने से भी काफी इंप्रोव्मेंट मिलती है क्यूंकि जनरल वेल्बिंग इंप्रोव हो जाता है उसके बाद हमारे पस कुछ ऐसी टेबलेट्स भी है जो पीरिट के टाइम पर ब्लड फ्लो को कम करती है तो के रसॉली का साइज पर फरक नहीं पढ़ रहा बट क्यूंकि रसॉली बहुत स्लो ग्रो करती है तीन से पांट साल में भी मुश्किल से यादा एक सेंटिमेटर बढ़ने काशन के लिए गुर्णामो देभी एक दर्श्रक है हमारे साथ अंबाला से बताएए मैं मुंस्ते जी नमस्कार बता ज़ी fulfilled मैं तो अ बार हमेठी नहीं नहीं प्रणवे एक साथ शोड़ के लियाचि में साथ आप यूंट के लिर फी में घरीटे में हैं और नग्मने когда मुद मुदल के लिए हैंet उसकी साथी नू रहा थिरूवह साल चल रहा अब तक उसने बच्चा नि एक बार रहा तो उसते बाद बच्चा नि रहा है क्या उनकी सब जांचे आपने कराई हैं कुछ प्रॉब्लम निकलिए हुश्बन में या वाइफ में सब कुछ कराया, सारी जान चांकराय ली, तो कोई नी फर्क पड़े है, यह मन अगरम अच्छे डाक्टर, पूसा राठी, कई कई डाक्टर निया पते कराया, आज़िए ऐसा है, कि प्रेग्नेंसी नहीं होने की जिम्मेदारी में, हस्बन और वाइफ का इक्वल रोल है, तो क की एग अच्छा बनता है, अंडा बनता है, फिर उसमें प्रूसीजर्स एड़ करते हैं, आईवाई होती है, जिसमें हस्बन का पानी अंदर बच्चे दानी में चढ़ा कर प्रेग्नेंसी के चांसिस को बढ़ा सकते हैं, अगर रसॉली नहीं है, और तो भी अगर कंसीव कर अगर कर प्रेग्ने चांस्वर आजाता है, जी, सूरज एक दर्शक हमार से टावा से हैं, बताए सूरज जी, सूरज जी सुन पा रहे हैं हम आपको अपने सवाल पूछिए, जो पेट के नीचे दर्द होता है, वो कैसे होता है? दिखें, मेल पेशेंट है ये, तो पेट का दर्द जो है, वो मिस्लेनियस वजे से हो सकता है, कि अवर आंतों में एसिडिटी की प्रॉब्लम हो, कब्स रहती हो, यूरिन में इंफेक्शन हो, और मेल्स में प्रॉस्टेट की प्रॉब्लम इससे भी हो सकता है, आपको अपन अपने पेट दर्द के समंद में, नहीं, तो फिर आपको एक बार दॉक्टर से परामर्श जरूर ले लेना चाहिए, क्योंकि पेट दर्द की कई सारे कारण हो सकते हैं, जैसे दॉक्टर गुपता भी बता रही है, और मैम, एक सवाल, सूरज जी के सवाल से ही, यहां में प में अगर कोई भी टिश्य गुरो करते हैं उसको रासॉली तो में मैल और फिमेल रासॉली को ऐसे कंपार ले कर सकते हैं weld जैसे पर мышl ऐना में बात करता है जैसे लंग चाहिए जो अगर ऑफर एक त zweiten तो तो में मेल में होता है, प्रो गुर भी द्चाहिए Seriously! तो अगर आपका भी उससे जुड़ा कोई सवाल है, कोई डाउट है आपके मन में या आपको लग रहा है कि मेरे पिरेट्स में प्रॉबलम है किसी महिला को तो उसके पीछे कारण रसौली हो सकता है तो डॉक्टर गुपता हमार से स्टूडियो में मौझूद है, आप फोन करकी सला ले सकते हैं, कारण और सवाल भी कर सकते हैं अलका जी मैं आपको ये भी बताना चाहेंगे कि इसमें मेडिसन का जो रोल आया है, इसकी जांकारी बहुत कम पबलिक है उनके मन में लगता है रसौली आ गई तो सीधा आपरेशन ही करना जरूरी है, लेकिन कुछ ग्रूप ऑफ पेशन्स होते हैं, जैसे यंग पेशन्ट है, फैमिली कंप्लीटिड है, रसौली छोटी है, और लक्षन सारे हैं, माहवारी जादा आ रही है तो एक special copperty होती है, जैसे मेरेना बोलते हैं, इसमें हामोन लगी होई copperty है, वो हम insert कर सकते हैं, ये normal copperty जैसे लगती है, OPD में उसी type से लग जाती है और क्योंकि इसमें हामोन हैं, तो ये धिरे धिरे जो लक्षन माहवारी के, उनको control कर लेता है, पान साल तक इसको हम insert करवा सकते हैं, और इससे patient को काफी improvement मिलती है चली, मैं में एक दर्शक है, हमारे साथ मुहम्मद फिरोज दिली से, बताईए मैं मुहम्मद फिरोज आपकी आवाज नहीं पहुंच पा रही है, जी फिरोज जी बताईए, और बहुत सरा इलाज करा है, तो पाइदा तो कहीं हुआ नहीं, आईबियस के चक्कर में पढ़ा हूँ क्या कोई वाइफ में कोई प्रॉबलम डाइगनोस हो यह जांच भाइते उनमें एम उसका इस दुजन है, अब बहुत सरा है, तो आईबियस के आफिए तो आईबियस का आईबियस के इपने कि बहुत साफम सेंफ में ही, और बहुत सारा पैसा नौन से में लग कियाते है, प्राब्लम रहती है बहुत दर्थ होता है अब इनकी बात से बता चल रहा है कि बहुत महीलाएं ऐसी है जिनको पीरिट में दर्थ की मेन प्राब्लम है वा महावारी जादा नहीं आ रही है बट पेन इतना जादा है कि उसकी वज़े से सारी प्राब्लम हो रही है यह जो है इसमें रसॉली नहीं होते हुए भी एक कंडीशन होती है एंडोमेट्रोयसिस जिसमें अंदर बच्चेदानी और बागी सब टिशूस चिपक जाते हैं वो चिपकने की वज़े से नाकेवल मह को हम ब्रेक कर सकते हैं और नलो को चेक कर सकते हैं वो ट्रीट्पनिंग को हम सला देना चाहेंगे चलिए हमारे साथ सुनील भी है लखनव से इनसे भी हम बात करेंगे बताए सुनील जी नमस्कार माम नमस्कार बताईए सवाल पूछे मैं मेरा ही सवाल है मेरी वाइप के अ प्रट्राउंड करा था लाग्वीड जी तो उन्हें रसोली बताईया 3.9 mm से 4.5 mm तक है ठीक है जी जी उनकी उमर कितनी होगी? उनकी उमर 25 mm है बिलकुल क्या आपकी फैमली अभी प्रेगनेंसी करनी है बच्चा है आपके पास या भी प्रेगनेंसी का सोच नहीं है आपके सुनील जी ऐसा है कि रसोली का साइस छोटा है एज आपकी वाइफ की कम है आपको भी फैमली बनानी है तो ऐसे केस में अगर अल्ट्रसाउंड से हमें यह पता चलता है कि माहवारी में भी इंको जैसे दिक्कत नहीं आ रही बाहर की तरफ यह है तो आप बिलकुल चिंता न पाइंगे परते हैं बिलकुल बस इतना ध्यान रखेगा जब भी ईंकी प्रेगनेसी टेस पॉजटिव आता है तो फाइब्रोइट की वज़े से जैसे अभी हमने डिस्कस किया कि हाई- रिस प्रेट्नेंसी होती है तो डॉक्टर की supervision में रहकर timely treatment कराते रहेंगे क्योंकि यह एक fact है अलका जी कि जैसे जैसे pregnancy बढ़ती है rasooli भी अंदर body में बढ़ती है क्योंकि उसकी blood supply बढ़ जाती है क्योंकि बचेदानी grow हो रही होती है तो कई बार fibroid काफी बड़े आकार के हो जाते हैं जैसे जैसे pregnancy का time बढ़ता है बट उसमें कोई घबराने की जुरुत नहीं है, अगर उसमें कुछ भी कॉम्प्लिकेशन हो रही है, तो वो दवाईयों से और ट्रीटमेंट से उसको हम सेटल कर पाते हैं तो सुनेल जी आपको घबराने के जुरुत नहीं है, बस डॉक्टर्स की निगरानिंग में रहेंगे आपकी पतनी, तो एक हल्दी बेवी को जर्म दे पाएंगे करना आप से बहुत सारी बाते करते हैं, बहुत सारी सवाब पूसते लेकिन स्टुडियो में आने के लिए आपका बहुत शुक्रिया और बहुत सारी दर्शक हमारे साथ जुड़े बहुत सारे महिलाओं के मन में जो सवाल रहे उनके जवाव हमने दिये और एक बात जो मैं हमेशा कहती हूँ वो आज भी कहूंगी कि आप खुश रहिए, हेल्दी रहिए और अगर आपको कहीं भी ऐसा लगता है कि आप बीमार है तो डॉक्टर के पास जाना ना भूले क्यों झाल